दोस्तों 100 में से 85% लोगों के माइंड में ये कन्फ्यूजन होता है कि ये जो हमारा MCB है, इस MCB को जो हम इनपुट पावर सप्लाई देते हैं उसको हमें कहाँ पे कनेक्ट करना है। MCB के नीचे वाले टर्मिनल पे कनेक्ट करना होता है या फिर जो हमारा इनपुट पावर सप्लाई है इसको हमें MCB के ऊपर वाले टर्मिनल पे कनेक्ट करना होता है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस video के माध्यम से हम इसी कन्फ्यूजन को क्लियर कर लेते हैं। यहाँ पे जो हमारे पास MCB है, इस MCB को हम टेस्ट करने वाले हैं। टेस्ट कैसे करेंगे समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे जो हम इनपुट पावर सप्लाई देंगे उसको एक बार नीचे में कनेक्ट करेंगे और सेकेंड टाइम हम ऊपर में कनेक्ट करेंगे, और उसको कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे हम एक शॉर्ट सर्किट करेंगे और चेक करेंगे कि हमारा जो MCB है उस कंडीशन में प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो इस प्रकार से testing करने के बाद हमें ये मालूम चल जाएगा कि ये जो हमारा MCB है इसको हमें इनपुट पावर सप्लाई कहाँ पे देना होता है। तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा MCB था, इस MCB को इनपुट पावर सप्लाई मैंने MCB के नीचे वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया हूँ। अब यहाँ पे मैं एक और वायर ले लेता हूँ, इस वायर को मैं MCB के ऊपर वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दूंगा। इसी प्रकार से यहाँ पे एक और वायर इस्तेमाल करूंगा, इस वायर को मैं दूसरे वाले MCB के ऊपर वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दूंगा। यहाँ पे हमारे पास दो वायर है जो कि MCB के ऊपर वाले टर्मिनल पे कनेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ कि ये जो प्लग टॉप है इसको पावर सोर्स के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने पावर सोर्स के साथ इसको कनेक्ट कर दिया। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, MCB को ऑन कर देता हूँ, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे जो मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाने वाला हूँ, प्लीज़ आप कभी भी घर पे ट्राई ना करिएगा, आपको इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो हमारा MCB है इसको हमने इनपुट पावर सप्लाई यहाँ पे कनेक्ट कर दिए। आप देख सकते हो हमारा टेस्टर ग्लो हो रहा है और इस वाले टर्मिनल पे नहीं ग्लो हो रहा है, इसका मतलब इसमें न्यूट्रल पावर सप्लाई है। अब यहाँ पे हमारा MCB ऑन है। अब मैं क्या करता हूँ, इन दोनों वायर को आपस में एक बार शॉर्ट करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही मैं शॉर्ट करता हूँ तो हमारा MCB जो है वो ट्रिप होना चाहिए। चलिए एक बार चेक करते हैं ट्रिप होता है कि नहीं। आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा MCB था वो ट्रिप हो गया है। तो हम कह सकते हैं यहाँ पे जो हमारा कनेक्शन था वो प्रॉपर था। जैसे ये दोनों वायर आपस में कनेक्ट हुआ, यानी कि यहाँ पे जैसे ही शॉर्ट सर्किट हुआ हमारा MCB प्रोटेक्ट कर दिया, यानी कि MCB ट्रिप हो गया। चलिए एक बार और चेक कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने MCB को ऑन कर दिया। अब इन दोनों वायर को एक बार दोबारा फिर से शॉर्ट करता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा, जब मैंने सेकंड टाइम पे इन दोनों वायर को आपस में शॉर्ट किया तो हमारा ये वाला MCB तो ट्रिप हुआ, साथ ही साथ में मेरा जो रूम है इस रूम का भी MCB ट्रिप हो गया। अब चलिए दोस्तों यहाँ पे हम सेकंड testing करते हैं। सेकंड testing में हम क्या करेंगे, ये जो हमारा MCB है इसको इनपुट पावर सप्लाई ऊपर में कनेक्ट करेंगे और इन दोनों वायर को नीचे में कनेक्ट करेंगे और उस कंडीशन में हम यहाँ पे शॉर्ट करके चेक करेंगे कि हमारा MCB ट्रिप होता है कि नहीं होता।
तो यहाँ पे जो हमारा कनेक्शन है इसको मैं एक बार चेंज कर देता हूँ। अब यहाँ पे जो हमारा MCB था इसका कनेक्शन चेंज कर दिए। अब यहाँ पे हम इन दोनों वायर को दोबारा शॉर्ट करेंगे और चेक करेंगे कि ये जो हमारा MCB है ये ट्रिप हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो यहाँ पर हमने MCB को इनपुट पावर सप्लाई दे दी है। ये जो हमारा MCB है इसको ऑन कर देते हैं। यहाँ पर हमने MCB को ऑन कर दिए। अब यहाँ पे जो हमारे ये दोनों वायर है, इन दोनों वायर को आपस में शॉर्ट करके चेक करेंगे हमारा MCB ट्रिप होता है कि नहीं। तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा MCB ट्रिप हो गया है। इसका मतलब ये है कि ये जो हमारा इनपुट पावर सप्लाई है इसको हम नीचे में भी कनेक्ट कर सकते हैं या फिर ऊपर भी कनेक्ट कर सकते हैं। दोनों के कंडीशन में आपका जो MCB है वो आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा। दोस्तों ये जो हमारा MCB है इस MCB में आपको केवल एक चीज़ ध्यान देना होता है। यहाँ पे आपको केवल ये ध्यान देना है कि ये जो हमारा MCB है इस MCB पे कहीं लाइन और लोड तो नहीं लिखा। जैसे कि आप देख सकते हो इसमें कहीं पे भी लाइन और लोड नहीं लिखा हुआ है। यदि यहाँ पे लाइन और लोड लिखा हो तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, जहाँ पे लाइन लिखा है वहाँ पे आपको इनपुट पावर सप्लाई देना होता है। ये जो हमारा इनपुट पावर सप्लाई है उसको उस टर्मिनल पे कनेक्ट करना होगा और जहाँ पे लोड लिखा हुआ है वहाँ से आपको आउटपुट पावर सप्लाई लेना पड़ता है। ठीक है दोस्तों, यदि आपके MCB में ऐसा कुछ नहीं लिखा तो आप कहीं पर भी इनपुट पावर सप्लाई और कहीं से भी आउटपुट पावर सप्लाई ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों I hope कि आपको ये video पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये video पसंद आया हो तो प्लीज़ इस video पे लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस video को देखने के लिए धन्यवाद।